हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं CUET की। तो जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश की जो प्रोमिनेंट यूनिवर्सिटी है dr. harisingh gour university, उन्होंने एडमिशन प्रोसीजर चालू कर दिया है और सारी टेंटेटिव डेट्स के बारे में भी बता दिया। तो क्या क्या है वो डेट्स, आपको बहुत जरूरी है जानना उनको। क्यों? क्योंकि हमें एडमिशन लेना है अगर डॉक्टर गौर यूनिवर्सिटी में, तो भाई पता तो होनी चाहिए क्या कैसी चीज है। तो चलिए देख लेते हैं एडमिशन प्रोसीजर के लिए क्या क्या डेट्स हैं, क्या कैसी प्रोसीजर है, सारी चीजें यहाँ पे बताई हुई हैं। सबसे पहले तो शेड्यूल जो है एडमिशन का यूजी प्रोग्राम्स 2022 एंड 23 के लिए टेंटेटिव शेड्यूल दिया हुआ है इन्होंने, कंफर्म नहीं है, थोड़ा बहुत चेंजेस हो सकते हैं समय के साथ, लेकिन अगेन एक हमें एक ओवरव्यू तो समझ में आ गया कि ये ये रहेगा। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो स्टार्ट होना है वो 26 सितंबर से स्टार्ट हो जाएगा। कब से होगा? 26 सितंबर से स्टार्ट हो जाएगा और 6 अक्टूबर तक चलने वाला है। कब तक? 6 अक्टूबर तक। भैया जल्दी कर देना अगर आपको चाहिए एडमिशन। कहां? dr. harisingh gour university. और ये जो है ये ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पहले राउंड के लिए इन्होंने टेंटेटिव डेट बताई हुई है। इसके बाद जैसे ही ये हो जाएगा तो भाई आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए 8 से 10 अक्टूबर की इन्होंने टेंटेटिव डेट रखी हुई है कि भाई दो दिनों में, तीन दिन में, बल्कि 8, 9 और 10, इन तीन दिनों में क्या हो जाएगा, आपके सारे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रोसीजर हो जाएगी। जैसे ही होगा तो उसके बाद होगा मेरिट लिस्ट का पब्लिकेशन। तो पब्लिक करेंगे मेरिट लिस्ट 13 से 15 अक्टूबर में। कब? 13 से 15 अक्टूबर को मेरिट लिस्ट इनकी पब्लिक हो जाएगी। और फिर भैया आपको 16 से 18 तारीख के बीच में अक्टूबर में ही क्या कराना होगा, Fees Structure है, फीस सबमिशन वगैरह ये सारी चीजें कर देनी है ताकि आपकी सीट हो जाए बुक। और ऐसे ही होने के बाद अगर कुछ बची खुची सीटें बच जाती हैं <clears throat> तो फिर सेकंड राउंड स्टार्ट हो जाएगा एडमिशन प्रोसेस का। सेकंड राउंड जो होगा वो 21 और 22 अक्टूबर, दो दिन की इन्होंने डेट रखी हुई है कि भाई दो दिन में यहां पे फिर से रजिस्ट्रेशन करे जाएंगे सेकंड राउंड के लिए, दो दिन में 21 और 22 अक्टूबर। उसके बाद फिर उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एक दिन के लिए 23 अक्टूबर में समाप्त कर दिया जाएगा। फाइनली सेकंड मेरिट लिस्ट भी घोषित करी जाएगी 27 अक्टूबर। कब करी जाएगी? 27 अक्टूबर को। और जैसे ये हो जाता है तो उसके बाद आपको एडमिशन लेने के लिए क्या करना, फीस सबमिशन वगैरह कर देंगे 28 अक्टूबर को, एक दिन बाद ही, और बात ही खत्म हो जाएगा। फिर क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। यहाँ पे इन्होंने जो डेट टेंटेटिव बताई है 28 अक्टूबर से यहां पर क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। बाकी की जानकारी के लिए आपको जो है डॉक्टर हरि सिंह गौर की जो वेबसाइट है, है ना, कॉलेज की, उस पे जाना है, एच टी टी पी एस और semicolon doctor Hari Singh Gour CUET वाला जो प्रोग्राम है samarth dot E D U dot I N, ये आपको याद रखनी है। आपकी वेबसाइट है ये, मतलब चैनल पेज है ये किसका, dr. harisingh gour university का। ठीक है, चलिए आगे अगर बात करें इनका तो एडमिशन डेटा जो है पिछले कुछ सालों का यहाँ पे बताया हुआ है, हमने कंपैरिजन देखा है 2-5 सालों का कि भाई क्या कैसे एडमिशन रहे हैं, कितने नंबर ऑफ फॉर्म्स वहां पे आए हुए हैं। तो ये देख तो आपको नहीं रहा होगा, मैं एक बार इसको एक्सप्लेन कर देता हूं। अंडर ग्रेजुएशन एडमिशन जो यूजी कोर्सेज हैं भाई, सो यूजी कोर्सेज के लिए यहाँ पे सारी जगहों पे जो है वो लिखा हुआ है, नाम लिखा है कि कौन कौन से प्रोग्राम ये करवाती है dr. harisingh gour university. यहां पर क्या है, एंट्रेंस टेस्ट का कोड दिया हुआ है पुराने समय का, और यहाँ पे ये जो दो कॉलम दिख रहे हैं, यहाँ पे 2015-16 का डेटा है, 16-17 का डेटा है, 17-18 का है, 18-19 का है, 19-20 का है, 20-21 का है और 21-22। ये लगभग सात सालों का यहाँ पे कंपैरिजन डेटा है कि यहाँ पर एक कॉलम में दो कॉलम बने हुए हैं, क्या बने हुए सब कॉलम। यहाँ पर जो नंबर ऑफ सीट्स हैं वो इस प्रोग्राम के लिए 420 है, जैसे BA, BA, BEd, BA plus BEd और बीएफए। ये प्रोग्राम जो है हरि सिंह गौर में 420 सीटें हैं टोटल इस प्रोग्राम के लिए, जिसमें उस 2015-16 के प्रोग्राम में 1850 लोगों ने एप्लीकेशन भेजी थी, यानी कि एप्लीकेशन रिसीव्ड बताई। तो 1850 लोगों में 420 लोग ही सिलेक्ट होने थे। अगेन यही डेटा 2015-16 के बाद 16-17 के प्रोग्राम में 470 सीटें हो गई, 50 सीटें बढ़ गई, जिसमें रिसीव्ड हुई एप्लीकेशन 2118। कितनी? 2118 एप्लीकेशन रिसीव्ड हुई। फिर आगे और 17-18 में ये प्रोग्राम रिसीव्ड बढ़ के सीटें 645 हो गई इस प्रोग्राम के लिए। कौन से? बीए प्लस बीए बीएससी वाला, बीएड वाला और बीएफए वाला। इसमें 645 सीटें थी, जिसमें एक हजार उनसठ लोगों ने क्या किया हुआ था, एप्लीकेशन दी हुई थी। फिर 645 सीटें ही अगेन रही 2018-19 में और 1682 लोगों ने यहां पर एप्लीकेशन सेंड करी थी। अगेन ये सीटें बढ़ के 742 हो गई 19-20 के प्रोग्राम में, जिसमें 1892 लोगों ने यहां पर एप्लीकेशन सेंड करी थी। फिर भैया और बढ़ के 806 सीटें हो गई 2020-21 के प्रोग्राम में, जिसमें 2386 बच्चों ने एप्लीकेशन भेजी थी। और फिर 806 सीटें लास्ट ईयर के प्रोग्राम में 1399 लोगों ने यहां पर क्या है एप्लीकेशन करी हुई थी इन सीट्स के लिए। तो ये आंकड़ा लगभग डबल है, आप देख पा रहे हैं, कई जगहों पर तो तीन गुना आंकड़ा भी है। तो यही अभी होगा, 806 सीट्स रहेंगी BA BCom, BA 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 programme है एक, तो बीए प्लस बीएड वाला प्रोग्राम है और बीएफए, तीन प्रोग्राम है। इनमें सम्मिलित रूप से दो से तीन गुना लोग अप्लाई कर रहे हैं। तो आपको ध्यान देना है कि अगर आपको एडमिशन इन प्रोग्राम में लेना है तो आपको भी एडमिशन के लिए पहले से ही क्या कर देना है, एडमिशन रजिस्ट्रेशन करना है। बीए प्लस बीएड का जो एक और यहाँ पे कोर्स था, तो वही 15-16 में तो यहाँ कुछ नहीं हुआ, 16-17 में यहाँ कुछ नहीं था। अगेन यहाँ 50 सीटें जो है 17-18 के प्रोग्राम में रही, जिसमें तेरह सौ संतानवे लोगों ने पार्टिसिपेट किया था, यानी रिक्वेस्ट भेजी थी। अगेन फिर 50 सीटें ही रही हैं यहाँ पे 2018-19 के प्रोग्राम में बारह सौ उनसठ लोगों ने, फिर 50 सीट 19-20 के प्रोग्राम में थी, 1738 लोगों ने यहाँ पे भरा है और तिरसठ सीटें जो है बढ़ गई थी, 13 सीटें 2020-21 के प्रोग्राम में, जिसमें 1690 लोगों ने अप्लाई किया हुआ था। फिर भैया तिरसठ सीटें ही ये रही, जिसमें 948 लोगों ने लास्ट ईयर क्या है अप्लाई किया हुआ था। तो भाई यहाँ तो सीधा सीधा 10 गुना है, तो इसको ध्यान दीजिएगा। फिर बैचलर ऑफ फाइन आर्ट्स की बात करें, बीएफए सिंगल प्रोग्राम है। फिर अगेन 15 16, 16 17 में कोई प्रोग्राम नहीं था। यहां पर 17 18 के में 20 सीटें रखी गई थी, जिसमें छत्तीस लोगों ने अप्लाई किया था। फिर 20 सीटें थी जिसमें उनतीस लोग, 23 सीटें कर दी जिसमें 45 लोगों ने अप्लाई किया, फिर 25 सीटें कर दी जिसमें बावन लोगों ने अप्लाई किया। डबल तो है ही, 25 में 33, लगभग डेढ़ दो गुना लोग यहाँ पर अप्लाई बीएफए के लिए फाइन आर्ट्स वाले बैचलर प्रोग्राम के लिए कर रहे थे। बीकॉम बीबीए वाले प्रोग्राम में 240 सीट्स थी जिसमें तेरह सौ छियानवे बच्चों ने अप्लाई किया हुआ था। दो सौ अस्सी सीट्स में फिर अगेन चालीस बढ़ गई थी, अठारह सौ, चौदह सौ बानवे लोगों ने, तीन सौ सीटें, बीस सीटें और बढ़ा दी, चौदह सौ बयालीस लोगों ने, दो सौ साठ सीटें चालीस कम कर दी, बारह सौ पैंतालीस लोगों ने अप्लाई किया था। दो सौ निन्यानवे सीटों पर ग्यारह सौ छप्पन एप्लीकेशंस थी, तीन सौ पच्चीस बढ़ा दी गई थी, बारह सौ सतहत्तर लोग और तीन सौ पच्चीस पर पिछली साल लास्ट ईयर जो है सात सौ अट्ठावन लोगों ने अप्लाई किया था। किसके लिए? आपके बीकॉम और बीबीए प्रोग्राम के लिए dr.harisingh gour university में। फिर अगेन ऐसा ही बीबीए का है, बीबीए में भैया तीन सालों तक तो कोई प्रोग्राम नहीं था। दो हज़ार अठारह उन्नीस में चालीस सीटों के लिए रखा गया था, दो सौ इक्कीस एप्लीकेशंस आई थी। फिर चालीस सीटों पे दो सौ इक्यानवे चौरानवे आई, फिर दस सीटें बढ़ा दी गई, पचास के लिए चार सौ सत्तावन एप्लीकेशंस आई, फिर पचास सीटों पे चार सौ छह लास्ट ईयर एप्लीकेशंस आई थी। तो ये पूरा का पूरा यहाँ पे डेटा है बीएससी के लिए, BSc plus BEd bio group वालों के लिए और बी फार्मा बायो ग्रुप वालों के लिए ये प्रोग्राम है जिसमें एक सौ अस्सी सीटें थी, ठीक है। साथ ही साथ BSc, BSc BEd maths group, B pharma maths group और बीसीए, ये दो सम्मिलित प्रोग्राम है। इसमें इस वाले में मैथ्स ग्रुप के लिए दो सौ साठ सीटें थी और बायो ग्रुप के लिए एक सौ अस्सी सीटें थी। तो इसमें भैया दो हज़ार पंद्रह सोलह में सात हज़ार आठ सौ उन्नीस लोगों ने अप्लाई किया हुआ था, ठीक है। फिर अगेन ये सोलह सत्रह में दस सीटें यहां बढ़ा दी गई और पंद्रह सीटें यहां बढ़ा दी गई, जिनमें सात हजार एटी सेवन है ना, सात हजार सतासी लोगों ने अप्लाई किया था इन सीट्स के लिए। फिर भैया दो सौ पच्चीस सीटें हो गई यहां पर, पैंतीस सीटें और बढ़ाकर, और यहां पर दो सौ नब्बे, पंद्रह सीटें और बढ़ा दी गई, जिसमें यहां दो सौ पच्चीस सीटों के लिए बायो ग्रुप में ग्यारह सौ छिहत्तर एप्लीकेशन आई थी और मैथ्स ग्रुप के लिए बाईस सौ तीस एप्लीकेशन आई थी। फिर भैया ये दो सौ पच्चीस ही रही, दो सौ नब्बे ही रही, इसमें पंद्रह सौ पंचानवे लोगों ने बायो ग्रुप से अप्लाई किया था और चौबीस सौ इक्यासी लोगों ने मैथ्स ग्रुप के लिए अप्लाई किया था। फिर ये बढ़ता गया डेटा, यहाँ पर दो सौ उनसठ सीटें हो गई बढ़ा के, जिसमें पंद्रह सौ तिरपन बायो ग्रुप के लोगों की एप्लीकेशंस आई थी। कब की बात है? दो हज़ार उन्नीस बीस के प्रोग्राम में, ठीक है। फिर भाई यहाँ तीन सौ चौंतीस सीटें कर दी गई मैथ्स प्रोग्राम के लिए, जिसमें दो हज़ार पच्चीस लोगों ने अप्लाई किया हुआ था। दो सौ इक्यासी सीटें हुई जिसमें पंद्रह सौ सतासी लोगों ने अप्लाई किया। लास्ट ईयर दो सौ इक्यासी सीटों पर सात सौ बारह लोगों ने अप्लाई किया हुआ था बायो ग्रुप के लिए। अगेन तीन सौ तिरसठ सीटों पर बाईस सौ अंठानवे और लास्ट तीन सौ तिरसठ लास्ट ईयर ग्यारह सौ उन्नीस लोगों ने मैथ्स ग्रुप के लिए अप्लाई यहां पर dr.harisingh gour प्रोग्राम में बीएससी प्रोग्राम में किया हुआ था, ठीक है। फिर BSc plus BEd bio group के लिए जो प्रोग्राम चलता है, पच्चीस सीटें थी, ग्यारह सौ छिहत्तर लोगों ने, पच्चीस पच्चीस पच्चीस, फिर इकतीस सीटों पर एक हजार संतानवे लोगों ने और इकतीस सीटों पर लास्ट ईयर जो है वो पांच सौ छत्तीस लोगों ने अप्लाई किया था। तो भाई यहाँ देख पा रहे हो आपकी सीटें कम है और एप्लीकेशन बहुत ज्यादा आती है। तो अगर आप क्या करना चाह रहे हैं, dr.harisingh gour university में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो बिल्कुल आपको हर चीज से अप टू डेट रहना है ताकि आपका एडमिशन वहां पर हो पाए, है ना। चलिए, इसके अलावा बीएससी बीएड मैथ्स ग्रुप के लिए भी सेम क्राइटेरिया रहा है, आप देख पा रहे हो 10 गुना लोग कम से कम यहां पर अप्लाई कर रहे हैं। फिर B pharma bio maths group के लिए 60 सीटें थी, जिसको बढ़ा के बाद में 75 किया गया और लास्ट ईयर सत्रह सौ पचहत्तर, पंद्रह लोगों ने 75 सीटों के लिए अप्लाई किया हुआ था। फिर भैया यहाँ पर बीए एलएलबी का 5 साल का जो प्रोग्राम है उसमें अगर बात करें तो 44 सीटें हैं, जिसमें लास्ट ईयर 844 लोगों ने यहाँ पर एप्लीकेशन सेंड करी थी। तो समझ रहे हो ना, 800 लोग तो एक्स्ट्रा ही थे, <clears throat> 20 गुना लोग। फिर भैया बी लिब आई जो होता है साइंस का प्रोग्राम, बीजेसी ये प्रोग्राम है बैचलर्स के, इसमें भैया लास्ट ईयर 38 सीटें थी जिसमें 196 लोगों ने अप्लाई किया हुआ था। अगेन बीजेसी जो प्रोग्राम है उसमें 25 सीटों पर 35 लोगों ने लास्ट ईयर अप्लाई किया हुआ था। और एलएलबी जो 3 ईयर का प्रोग्राम है उसमें 44 सीटों पर लास्ट ईयर 426 लोगों ने अप्लाई किया हुआ था। तो भैया ये पूरा का पूरा हमने एडमिशन डेटा आपको दिया है कंपैरिजन में कि भाई अच्छी प्रोमिनेंट यूनिवर्सिटी है मध्य प्रदेश की जिसमें बच्चे बहुत ज्यादा अप्लाई करते हैं, सीटें कम है। सो आपको बिल्कुल अगर चाहिए है ये कॉलेज तो इसमें तो आपको कहीं से भी परेशान नहीं होना है, हर चीज में बिल्कुल अप टू डेट रहना है। Fees Structure की अगर बात करें या dr. Harisingh gour university की, तो भैया बीए प्रोग्राम के लिए ट्यूशन फीस 900 रुपए है, प्रोफेशनल कोर्स के लिए कोई चार्ज है नहीं, यहाँ पे लाइब्रेरी फीस 150 रुपए है, स्पोर्ट फीस 100 रुपए है, स्टूडेंट एक्टिविटी फी जो है वो 100 रुपए है भाई, मेडिकल फीस जो है वो 125 रुपए है, इंश्योरेंस प्रीमियम 25 रुपए है, रजिस्ट्रेशन फी 150 रुपए है और 700 रुपए जो एग्जामिनेशन फीस है। IT के लिए 100 रुपए फीस है। टोटल फीस हो जाती है 2350 रुपए और कॉशन मनी है 250 रुपए। तो ऐसी मिला के फर्स्ट सेमेस्टर में 2600 रुपए की फीस है और सेकंड सेमेस्टर में 2350 रुपए की फीस है, ठीक है ना। तो कोई बहुत ज्यादा है नहीं, 5-6 हजार रुपए में आपका एक साल निकल जाएगा बीए के प्रोग्राम के लिए। ऐसे ही सारी की सारी Fees Structure इन्होंने बताई हुई है। तो बीए बीएड वाला जो प्रोग्राम है उसमें फर्स्ट सेमेस्टर में 4600 रुपए, सेकंड सेमेस्टर में 4350 रुपए का फी है आपका बीए बीएड वाले में। फिर बीएफए जो फाइन आर्ट्स वाला है 3600 रुपए फर्स्ट सेम में, सेकंड में 3350 रुपए का यहां पर आपका ये टोटल फी रहेगा। आगे यहां देखेंगे तो बीकॉम में आपका रहेगा 2600 रुपए फर्स्ट सेमेस्टर में, 2350 रुपए सेकंड सेमेस्टर। बीबीए के लिए बात करें तो 11,100 रुपए फर्स्ट सेमेस्टर में और 10,850 सेकंड सेमेस्टर में। तो बीबीए बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे अच्छे लोग आते हैं, याद रखिएगा। तो लगभग 20-22 हजार रुपए का यहाँ पर एक साल का खर्चा है बीबीए का, याद रखिएगा। बीएससी बायो के लिए अगर बात करें तो 3330 रुपए फर्स्ट सेमेस्टर में, 3100 रुपए सेकंड सेमेस्टर में। बीएससी मैथ्स की बात करें तो सेम स्ट्रक्चर ही है, बीएससी बायो और मैथ का 3330 फर्स्ट सेमेस्टर में, 3100 रुपए सेकंड सेमेस्टर में। फिर भैया यहाँ पर बीएससी बीएड की अगर बात करें तो 5200 रुपए फर्स्ट सेमेस्टर में और सेकंड सेमेस्टर में 4950 रुपए, ये टोटल 10,000 रुपए का यहाँ पर आसपास का आपका एक ईयर का प्रोग्राम हो जाता है। बी फार्मा की बात करें तो भैया 16,100 रुपए फर्स्ट सेमेस्टर की फीस है और 15,850 सेकंड सेमेस्टर की फीस है। तो भैया 15 दूनी 30 31 32 32 33 हजार रुपए का बी फार्मा वन ईयर का यहाँ प्रोग्राम आपका हो जाता है, एक साल का नहीं है ये प्रोग्राम, तो तीन चार साल का होता है ना, लेकिन एक साल का खर्चा यहाँ पे बताओ सेमेस्टर वाइज। बीसीए की बात करें तो तेरह छह सौ फर्स्ट सेमेस्टर और तेरह तीन सौ पचास सेकंड सेमेस्टर, सत्ताईस हजार के आसपास कुछ लगभग आपका एक ईयर का बीसीए का प्रोग्राम यहाँ पर होता है। बीए एलएलबी की अगर बात करें भैया ऑनर्स में तो नौ हजार छह सौ फर्स्ट सेमेस्टर में, नौ हजार तीन सौ पचास सेकंड सेमेस्टर में, यानी कि लगभग उन्नीस हजार के आसपास आपका एक साल का खर्चा यहाँ बी एल एल बी का आता है। बी एल एल बी तीन ईयर का जो प्रोग्राम है ऑनर्स के अलावा उसमें सैंतीस सौ रुपये फर्स्ट ईयर और चौंतीस सौ पचास सेकंड सेम, फर्स्ट और सेकंड सेम है ना, ईयर नहीं। इसके बाद भाई आपका बी लिब वाला जो साइंस का प्रोग्राम है सैंतीस सौ चौंतीस सौ पचास दोनों सेमेस्टर में अलग अलग है। बीजे की बात करें तो छब्बीस और छत्तीस सौ और तैंतीस सौ पचास, ये टोटल स्ट्रक्चर है। तो बहुत खासे अगर बात करी जाए तो एक तो बीबीए का प्रोग्राम हो गया, दूसरा आपका ये बीएससी बीएड का प्रोग्राम हो गया, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें जाए तो बी फार्मा का जो प्रोग्राम है वो थोड़ा सा यहाँ पर महंगा है। फिर भैया अगर बीसीए की बात करी जाए तो बीसीए का है और अगला बीए एलएलबी का है, ठीक है। सो ये प्रोग्राम्स थोड़े से यहाँ पर फीस है, लेकिन ये आपके कंपैरिजन में बाकी कॉलेजेस के कंपेयर में बहुत कम है। बाकी आप देख पा रहे हैं तो नॉमिनल फीस है पाँच से दस हज़ार के बीच में आपका सालाना खर्चा है यहाँ पर प्रोग्राम्स का, तो बहुत महंगा नहीं है। ये Fees Structure जो है ये इक्कीस बाईस का था, जो लगभग बाईस तेईस का सेशन भी ऐसा ही रहेगा। तो कंपैरिजन में आपको ये डॉक्टर हरि सिंह का Fees Structure हमने बता दिया। फिर इसके अलावा वो जो प्रोग्राम थे वो किसके लिए थे, यूजी प्रोग्राम्स के लिए थे, ये आपके पीजी प्रोग्राम के लिए। तो पीजी प्रोग्राम के लिए थोड़ा सा यहाँ पे स्ट्रक्चर जो है वो ऐसा है कि भाई अगर आप करना चाह रहे हैं एमएससी तो एमएससी के लिए आपका दस हज़ार के आसपास का खर्चा है टोटल एक ईयर का। और एमएससी के अलावा अगर MSc applied mathematics, biology, biotechnology इनमें करना चाह रहे हैं तो भैया ये थोड़ा सा चालीस हज़ार के आसपास यहाँ पर जाता है टोटल एक साल का, है ना, <clears throat> एमएससी। फिर एमटेक की बात करें तो एमटेक भी लगभग बारह हज़ार के आसपास का आपका टोटल एक साल का खर्चा है। फिर एम फार्मा अगर आप करते हैं तो ये थोड़ा सा पचास बावन के करीब आपका खर्चा एक साल का एम फार्मा का पड़ता है। एमसीए की बात करें तो एमसीए लगभग आप मान लीजिए कि ये बत्तीस हजार के आसपास आपका टोटल खर्चा है। और साथ ही साथ एमबीए अगर आ, एमबीए करते हैं तो एमबीए भी आपका लगभग वही बत्तीस के के आसपास का खर्चा है, एमसीए एमबीए सेम, ठीक है। एमए करते हैं तो एमए यहाँ पर कुछ सात आठ हजार के आसपास का खर्चा है एक साल का यहाँ पर सेमेस्टर वाइज। फिर भाई एमकॉम की बात करें तो एमकॉम भी लगभग सेम ही है आपका, एमए एमकॉम सात आठ हजार में हो जाता है। एमएसडब्ल्यू अगर करते हैं मास्टर ऑफ सोशल वर्कर, है ना, यहाँ फील्ड वर्क अगर स्पेशलाइजेशन आप लेते हैं तो ये लगभग दस के आसपास का आपका खर्चा पड़ जाता है। इसके अलावा एमपीए करते हैं तो एमपीए का खर्चा भी भाई लगभग दस के आसपास का है।
एमजे करते हैं, मास्टर इन जर्नलिज्म, ठीक है, सो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, दस के आसपास का खर्चा है। थोड़ा सा एमएड अगर आप कर रहे हैं तो वो तेरह के आसपास पड़ जाएगा, तेरह के, तेरह हजार के आसपास साल भर का खर्चा। इसके अलावा एमए रूरल डेवलपमेंट से आप कर रहे हैं तो वो भी सात आठ के आसपास पड़ेगा। और भाई एम लाइब्रेरी में वो आप लाइब्रेरी साइंस वगैरह में करना चाह रहे हैं मास्टर, तो ये भी दस के आसपास आपका पड़ जाता है खर्चा। एलएलएम अगर आप करना चाह रहे हैं तो भैया ये दस बारह के आसपास का खर्चा आपका पड़ जाता है। तो बहुत ही नॉमिनल Fees Structure है आपका पीजी प्रोग्राम के लिए भी dr. harisingh gour university में। तो भाई ये याद रखिए कि इसीलिए इसको ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। एक तो बहुत बेस्ट है, प्रोमिनेंट भी है, Fees Structure भी कम है, बहुत ज़्यादा Fees Structure नहीं है भाई। अगर आप यूजी और पीजी कोर्सेज ये कर रहे हैं तो अच्छा खासा साल भर में चालीस पचास हज़ार रुपए बहुत मैक्स है, और वो भी बड़े बड़े कोर्सेज के लिए, प्रोफेशनल कोर्सेज है भाई। एमटेक कर रहा हो, एम फार्मा कर रहा हो, एमसीए वगैरह कर रहा हो, एमबीए कर रहा हो, तो ये प्रोफेशनल कोर्सेज हैं जिनमें थोड़ा सा ज़्यादा है। बाकी के आपके सारे जनरल कोर्सेज की अगर बात करें तो पाँच से दस हज़ार के बीच में आपका पर ईयर का खर्चा यहाँ पे होता है, तो बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं है इन कोर्सेज के लिए। तो भाई हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी की हो गई बात। अब एप्लीकेशन जो है वो ओपन हो चुके हैं। डॉक्टर मतलब अगर हम बात करें तो यहाँ पे डिस्टेंस कोर्सेज हैं ये, ठीक है, डिस्टेंस कोर्सेज। तो डिस्टेंस कोर्सेज की अगर बात करी जाए तो ये डिप्लोमा कोर्सेज जो हो जाते हैं, तो इक्कीस बाईस में पिछली साल का अगर बात करें तो पीजी डिप्लोमा एनवायरमेंटल मैनेजमेंट में जो था उसकी एनुअल फीस नौ हज़ार रुपये, एक साल का प्रोग्राम होता है ये पीजी डिप्लोमा का, याद रखिएगा। तो नौ हज़ार रुपये में आपको पीजी डिप्लोमा एनवायरमेंट मैनेजमेंट का Fees Structure था। पर्सनल मैनेजमेंट की बात करें तो साढ़े सात हज़ार रुपये। इसके अलावा PG diploma international business and export management की अगर बात करें तो साढ़े सात हजार रुपये का ये डिप्लोमा फी थी भाई। यहाँ साइकोलॉजिकल काउंसलिंग की बात करें साढ़े सात हजार, सबकी साढ़े सात हजार ही फीस है। Yoga meditation, yoga psychotherapy, yoga and naturopathy, तो भाई ये सब में आपका ये एक साल का प्रोग्राम है पीजी डिप्लोमा का, याद रखिएगा, है ना, जो कौन करा रही है, हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी करवा रही है, और बहुत ही नॉमिनल प्राइस में ये आपका सारा का सारा डिप्लोमा हो जाता है पीजी डिप्लोमा। तो बहुत बढ़िया इंफॉर्मेशन मुझे लगता है कॉलेज है ये एमपी का, और पुराना, सबसे पुराना कॉलेज भी है, यूनिवर्सिटी है सबसे पुरानी मध्य प्रदेश की, साथ ही साथ प्रोमिनेंट कॉलेज है और Fees Structure बहुत बढ़िया है। तो जितने भी लोग हैं जो dr. harisingh gour university में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो मेरा मानना है कि भाई मेरा तो थम्सअप है सारी चीज़ों में, मुझे तो अच्छा लगा, बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है आप लेना चाहते हैं या नहीं लेना चाहते हैं। तो ऐसी ही CUET से जुड़ी हर एक जानकारी कॉलेज की हो, किसी भी प्रकार की हो, कमेंट करके बता दीजिए क्या चाहिए, वो हम आपको लेके आ रहे हैं। अगले प्रेफरेंस के लिए बहुत समस्या आ रही थी आप लोगों को कि प्रेफरेंस नहीं समझ में आ रही है, क्या हो रहा है सर, तो प्रेफरेंस की वीडियो लेके हम आते हैं जल्द ही आपके पास। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि CUET की हर छोटी बड़ी खबर आपको मिले इसी चैनल पर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.